दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन से नियम हैं जिन्हें नवरात्रि के दौरान व्रत करने वाले व्यक्ति को गलती से भी नहीं करने चाहिए और किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, माता रानी को प्रसन्न करने के लिए भक्त माता रानी की सच्चे मन से आराधना करते हैं और नवरात्रि के नौ दिनों में भक्त माता रानी के अलग-अलग स्वरूपों की उपासना तथा पूजा अर्चना करते हैं। दोस्तों, अगर आप नवरात्रि में उपवास कर रहे हैं तो आपको नवरात्रि के यह नौ नियम जरूर पता होना चाहिए। आइए जानते हैं, यदि आप नवरात्रि का व्रत रख रहे हैं तो आपको नौ नियमों का पालन करना चाहिए। वो नौ नियम ये हैं जो हैं, पूजा पाठ में मंत्र उच्चारण में गलतियां ना हों, इसका ध्यान रखें। पूजा स्थल और घर में गंदगी बिल्कुल भी ना हो। व्रत रखने वाले व्यक्ति को गंदे या बिना स्नान किए वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। नवरात्रि व्रत के दौरान दिन में नहीं सोना चाहिए। नवरात्रि के दौरान मांस मदिरा पान का सेवन तथा सहवास आदि नहीं करना चाहिए। व्रत करने वाले के घर में कोई दूसरा भी सदस्य ऐसा ना करे और नवरात्रि व्रत के दौरान काले कपड़े ना पहने। व्रत करने वाला व्यक्ति किसी को भी गाली गलौज ना करे तथा किसी के भी प्रति ईर्ष्या का भाव ना रखे। ऐसा करने से माता रानी रुष्ट हो सकती हैं। आप निराहार व्रत कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन फलाहार के नियमों का पालन करें। बार-बार फल नहीं खाएं, सिर्फ दो वक्त ही खाएं और खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। सिंघाड़े का आटा, साबूदाना, सेंधा नमक, उबला आलू, मीडियम फल का सेवन करें। अगर दुर्गा चालीसा मंत्र, सप्तशती पाठ या चंडी पाठ पढ़ रहे हैं तो इसके नियमों का पालन करें। पढ़ते हुए बीच में किसी दूसरे से बात ना करें। और नवरात्रि में व्यक्ति को दाढ़ी, नाखून और बाल नहीं कटवाने चाहिए। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। नवरात्रि के बारे में आपका यदि कोई सवाल हो तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हो।